Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि quote ka hindi में क्या मतलब होता है या इसका हिंदी में क्या मीनिंग होता है। तो देखिए, quote को भी हम तीन चार तरीके से यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल, उल्लेख करना, उदाहरण करना, यानी she quoted a line from a book by Romain Gary, यानी you repeat what someone has written और सेड, उसे हम quote बोलेंगे। If you quote someone as saying something, you repeat what they have written और सेड। या फिर किसी चीज़ का उल्लेख करना, कहना, बताना, यानी if you quote something such as law और a fact, you state it because it supports what you are saying. आप जो कह रहे हैं उस चीज़ को सपोर्ट करने के लिए आप किसी फैक्ट को या लॉ को जब लिखते हैं उसे भी हम quote करना कहते हैं, उल्लेख करना, कहना, बताना। या फिर किसी बुक, पोएम या प्ले से किसी सेंटेंस या फ्रेज को लेना, उसे भी हम उद्धरण, अवतरण या इंग्लिश में quote कहते हैं, ठीक है। या फिर if someone quotes you a price for doing something, अगर आपको कोई quote करता है किसी चीज़ को करने के लिए उसका प्राइस, या फिर they give you a quote for doing it, तो इसका मतलब है कि वो आपको उस चीज़ के लिए कितना चार्ज कर सकते हैं, यानी भाव बताना, दर बताना। He quoted a price for the repairs. तो इसके साथ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.